आज मैं आपको इस वीडियो में क्लास ट्वेल्थ का economics सब्जेक्ट का sample paper दिखाऊंगा। जो फॉर्मेट इस क्वेश्चन पेपर का है बिल्कुल सेम फॉर्मेट के साथ आपका क्वेश्चन पेपर आएगा। इस वीडियो को बनाने का मकसद यह है कि बहुत से छात्रों में कन्फ्यूजन है कि सिलेबस चेंज हो चुका है तो क्या क्वेश्चन पेपर डिज़ाइन भी चेंज हो गया है, पेपर कैसा आएगा, कोविड से पहले जैसा आता था वैसा आएगा या फिर कोविड के दौरान जो पेपर आया था वैसा आएगा। आज मैं आपको इस वीडियो में economics सब्जेक्ट का sample paper दिखाऊंगा। जैसा फॉर्मेट इस क्वेश्चन पेपर का है बिल्कुल सेम फॉर्मेट के साथ आपका क्वेश्चन पेपर आएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर लें ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अब मैं आपका क्वेश्चन पेपर दिखाता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं अर्थशास्त्र यानी कि economics का पार्ट वन है जिसमें सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आएंगे। टोटल टाइम मिलेगा आपको क्वेश्चन पेपर को सोल्व करने के लिए ढाई घंटे और जो आपके मैक्सिमम मार्क्स हैं यानी कि जो आपका क्वेश्चन पेपर है वो अस्सी नंबर का, नंबर का आएगा। इसके क्वेश्चन देख लीजिए, ये इंस्ट्रक्शंस हैं। यहाँ से आपके क्वेश्चन स्टार्ट हो जाते हैं। पहला क्वेश्चन जो है दो नंबर का है। इन सब क्वेश्चनों को नोट करें और सोल्व करें। अगर आप पिछले दो तीन सालों के haryana board द्वारा लिए गए क्वेश्चन पेपरों को सोल्व करते हैं तो आपकी एग्ज़ाम की अच्छी तैयारी हो जाएगी। और अगर आप क्वेश्चन पेपर को सोल्व करते हैं तो आपको ये भी पता लग जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी है। और जब आप क्वेश्चन पेपर को सोल्व करेंगे और सभी क्वेश्चन पेपर सोल्व होंगे तो आपका जो कॉन्फिडेंस है क्वेश्चन पेपर को सोल्व करने का वो भी बढ़ेगा। ये था आपका पार्ट वन। अब मैं आपको इसका इसी क्वेश्चन पेपर का पार्ट टू दिखाता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं सेम पेपर का पार्ट टू है जिसमें एक एक नंबर वाले क्वेश्चन आएंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप। यहाँ से आपके क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं। आपको अपने फाइनल एग्जाम से पहले haryana board द्वारा लिए गए दो तीन सालों के क्वेश्चन पेपर ज़रूर सोल्व करके देखने चाहिए। तो ये था आपका क्लास ट्वेल्थ का economics का sample paper. Video अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।